इसमें से हम लोग कुछ एक्जामपल भी समझते चलेंगे और पहले हम लोग देखेंगे कि मुल्धन क्या होता है दर क्या होता है समय क्या होता है और सधारण ब्याज क्या होता है और इसके बाद हम लोग देखने के बाद हम लोग सलुसन करेंगे उदारण को कि एक्जामपल पहले समझेंगे किस तावाल कैसा आएगा आपका पहले हम लोग समझ लेते हैं कि आपका क्या क्या जो है की रहता है पहला नंबर एक है आपका मुल्धन तो मुल्धन क्या होता है यदि हम लोग किसी भी कोई भी धन किसी ब्यक्ति से यदि हम लोग उधार लेते हैं या किसी को उधार की रूप में देता है तो फैनThe क्या कहते हैं मुल्धन कहते हैं और मुल्धन को इंडिकेट करते हैं कि तो ktoś किसे प्रदाषित करते हैं P से ठीका मुल Lebus गए हैं किसी भी व्यक्ति को यदि महीन अवाइदार में NR नहीं दिन में दिया हो तो हम लोग उसको वर्ष मन बाद लेंगे और ममें dir भी से भी तो हम का है कहता है ic dollar..? ुब वह अवढ़ी या समय हैी जिसके बाद उधार की रूप में ली गई आरी हिरासी जा किसी को दी गई राधी को व्याज के साथ वापच किस यहाई को सधारन ब्याज में से तथा चक्र विदि ब्याज में और यहन्त से परदसित करते हैं लिए वर्ष के लिए जो समय के लिए किसे व्यक्ती को उधार देते cachagzeug किसी ब्यक्ति से उधार लेते हैं तो वहीं आपका क्या कहलाता है समय कि वहीं क्या कह लाएगा समय कह लाएगा जैसे मालेजिए किसी ब्यक्ति से हम लोग कितने व्रस Rosa के लिए लेते हैं तो यह हुदाना रुपिया हम ऊदहार लें हुआ आपका मुल्धन कहलाता है जितने समय के लिए's चार pearl रहेगा तो आपका क्या है समय कहता है कि समय है सधारण व्याज में टीसे इंडिकेट किया जाता है और चक्रेविधी भ्याज में चलते हैं तो यह जिए का काम करता है तो निकालते हैं आपका मिसद्धन मालूम होना चाहिए और क्या मुल्धन तो आपका फाइन क्या कि जाएगा क्या चक्रद्धी ब्याज समझ में आया ऑब जरह हम देखते हैं दर क्या है क्या है क्या है अगर रहा है कि उधार लिग राशी पर ब्याज की गड़ना यदि हम लोग उधार किसी वक्ति से ले रहे हैं हैं और जितने परसेंटेज का यदि भी प्याज देता है तो कितना होगा कितना होла तो हम लोगो फाइंड करने के पहले क्या चाहिए देखीगा पहले दर समझते हैं कह रहा है कि उधार ली गई करते हैं कितना परसेंटेज आर परसेंटेज जैसे दिखेगा माल लेते हैं जो आपका मुल्धन है किसी वर्स किसी ब्यक्ति से हम लोग 100 रुपिया लिये हैं और एक वर्स के लिए लिए हैं कितने वर्स के लिए यदि एक महिन एक साल भर के लिए हैं तो कहता है कि यदि वह ब्याज लागू कर रहा है दो परसेंटेज का कितने का दो परसेंटेज का यदि व्याज लागू कर रहा है तो कहता है यह बताईए कि आपका सधारन ब्याज क यहां पर कहता है की जो सधाराण ग्याज asya होता है लिए आगे बढ़ते हैं मिस्रधन की बात करें तो मिस्रधन मिस्रधन जो होता है यादि मुल्धन में से मिस्रधन आपको निकालना है तो मिस्रधन निकलता कैसे देख़र जितना आपका सधारण ये दि किसी भी बैकर दिये हैं कि तो हम लोग करेंगे तो आपका टोटल मुल्धन और जो है कि ब्याज है यदि एड किया जाता है तो हमने उता है क्या आप का। कूलाइर भी होता है तसलों को यदि जोड़ दिया जाता है तो टीर गब है कभी कभी आपको मिस्टधन देता है और कहता है कि सद्धारन बयाज दे दिया गया है और कहता है कि भून नहीं करना है मिस्टधन में से वी सबहने करणा कि आपका तो निकालें लें किसे नहींगी का सब्सक्राइब को चलिए आग देखते हैं म्यखंग कि टूटल आपका bun कितना है और मुंधन घाट आते हैं क्या मिलता है जब पीद्याज मिलता है कि इज विए में सद्धन निकालने के लिए करना क्या है वह बाट क्या है प्रतिसत की भ्याज़ यानि कि जितने समय के लिए यानि की तो आपका लुटा है यह मैं देखे थे कि आपका जो यू श्माय होता है सधारार्ड भ्याज में टी इंडिकेट किया जाता है और लेकिन वही चक्रविधी ब्याज में चलता है तो आपको क्या हो जाता है यह आपको समय में आया तो चलिए हम लोग कुछ पहले हम यह बता दें कि आपका जो समय है अभी यदि दिन में दिया रहता है देखीगा यदि आपका दिन में समय दिया हो दूसरा है यदि हम लोग का महीने में दिया हो किसमें दिया हो महीना में दिया हो तो हम लोग किसने से भाग देंगे 12 से भाग देंगे कितने से भाग देंगे यह आप याद रखेंगे यदि दिन में दिया हो तो तो तीन सो पाइसट से डिवाइट करेंगे और यदि महीने मे दिया हो तो हम लोग कितने से भाग देंगे 12 से समझ में आया चलिए शुरू करते हैं इसमें क्या-क्या दिया है पहले वह समझेएगा इसके बाद हम लोग चलेंगे कहता है कि 500 रुपय का 20% 500 रुपया है जिसका कितना पर्षेंटेज 20% देखेगा जितना आपको पैसा है जरी 500 रुपय का 20% लागुद किया रहा है तो इसका मतलब जो मुल्धन पी है पी बराबर कितना दिया हुआ है 500 फिर्फ दर अभी पहले हैं कि इंडिकेट करते हैं आजसे तो सधाराण ब्याज निकालना है तो सधाराण व्याज क्या हो जाएगा ऐसाई बदण तना तो पिए आप्सवल फोले क्या ट ती आप अब हो जाएगा सब सधारां ट्राइस तरण कर दीजिये हां से आपका हो जाएगा 500 60 कितना है 20 समय कितना लिए तीण वर्ष की एrien 2020 कट गया इससे cya क्ट गया अब 52 गात सोभा 10 कितना हो जाएगा 300 रूपया ज quyन कियोckingि कि घरखें कितना हुआ 300 रूपय समय तो चलिए एक और कुस्चन हमारे पास से कहता है कि 2000 रुपए का 10% की दर से 73 दिन का सधारन भी आज निकाल लिए सधारन भी आज निकालना है तो यहां से पास सधारन भी आज निकालना है होता है क्या टी बटा में कितना होता है सव यहां से हम रखेंगे तो पी कमान कितना है 2000 है गुणे कितने का है कितने परसेंडेज का दस परसेंडेज का आप बाटा में आपका सव हो जाएगा आपका टी है एक बटा में कितना है कुन कि फिर पलटेंगे तो आपका से साह चला जाएगा यह हो जाएगा 25 0 जूँछ पढ़िको करें कि दूनिया कि तरह संथारों के relies falar की तरह ह सबस्रेंट टोटोल कृते हम चलीत देखते हैं और तो तुक्सला यह तो चली एक और किस्टीन आ गया इसकता था कहता है कि 9,000 रुपए का 12 2% की दर से 3 महीने का असक् laughed कितना होगा हम दोग जहें कि वर्स का देखे हैं दिन का देखें है अब महीने का देखते हैं और महीने में एक दिया हो तो वर्स ने बता идет है अब हम बता यह थेनों चली तो कहता है क्या हम लिख लेते हैं या टारेक्ट आपलोग हल भी कर सकते हैं लेकिंगर लिख कर दिखाते हैं जो मुझधन है P बरावर कितना है 9000 रुपिया है इसके बाद परसेंटेज जो है आर बरावर आपका 12 परसेंटेज का है और इसके बाद जो समय है समय आपका टी ज प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् ऐब कहोगा आपको सिर्बतुल यानिकी नाजार रुपए गोःदी बार्र परसेंटेश की दर से रही हम लोग देते हैं और वह कितने महिने के लिए रीतीन महिने के लिए देते हैं सितना ऊंभगा 27 रुपए कमकर सदारां भी अग्याज होगा चले देखते हैं कि एक और कुश्चन देखते हैं तो चलिए देखते हैं कि इस कुश्चन में क्या पूछ रहा है आप से कहता है कि पांच हजार रुपए का कितने परसंटेज की दर से है सधोर ब्याज करते ठीकि फान करते थे और शमयां के. सब्सक्राइब ब्याज क्या आपकामिव रुपाया याहर करू बलता कि मुलद हो सानुख मुलदण या तब China अब आटा में क्या था दोस्तों 100 कि यह तो आपका थास सधाराण भी आज के लिए न लेकिन यदि हम लोग इससे आपको कभी आर भी निकालना है पी भी निकालना है तो बनता कैसे है जर देखिए यहां से यदि हम लोग अब इसके करा दें तो होगा क्या देखिए और इससे इन तीनों से मोल्टिप्लाइ करें और तो होजाए अगर पी गुणे आर गुणे क्या टी बढ़र होगा था सब्सक्राइब निकालना है तो कैसे बन रहा है यह दोनों जो है इसका बाटा लग जाएंगे यानि कि यहां बाटा में आपका बाटा में आपका प्रसेंटेज निकालना है तो आपका सब्सक्राइब यहां अब इसी तर से बना लेते हैं पी बराबर हो जाएगा सब्सक्राइब यहां आपका मुल्धन फाइंट करने वाला फार्मूला है अब आगे बढ़ते हैं यहां यहां प्रस्तिसत की दर निकाली तो आपका देखिए मुल्धन आपका कितना दिया है 5000 दिया है इसके बाद कहता है कि दर निकाली और प्रस्नवाच्शा की इंडिकेट कीजिए यह समाए आपका कितना वुर्स तो दिया एक का दिया है सद्धारन व्याज आपका दिया है कितना तीन हजार रुपिया अधितना निकाल से बढ़ाएं कि आपका जो कि 503 गुणह फो अब बाटा में आपका क्या हो जाएगा कितना ती कितना है पूง हें तीन हजार हैं कितना है सो आप आपको कितना है जो है कि इसति समय कितने वर्ज है जब है तिन उसे तीन को का होगा कट जाएगा तो तेन तीन साइब तो एक हो झाएगा यांनि योदि पांच हाजार पयादी बीस परसेंटेज बाढ़ाते हैं तीन वर्स के लिए तो हमनों को सधारान बैच कितना हो जाएगा 3,000 रूपईया होगा सम्झा है तो चलिए और जरा देखते हैं कोशन इसी तरह से यहनि कि इस टएप के और कोशन आता है तो कैसे सोलूसन करेंगे चलिए तो चलिए देखते हैं अब आपको क्या फाइंड करना है ज़र देखिए कहता है कि वह कौन सी धनरासी है अब आपसे पूछा है क्या पी पहले पूछा है कि वह कौन सी धनरासी है जिसका 5% की दर से वर्स के लिए टो हमलों का सधारान बेज कितना हो जाता है अठारा सो रुपीया हो जाता है तो पहले आपको मिद्धर निकालना चलिए देखते हैं क्या पूछा है कहता है कि वह कौन सी धनरासी है थो पहले यहां पाहल लिखेंगे हम लोग ना तो यहां पी बराबर पूछा कौन सी राशी है और इसका कहता है जिसका 5% आपका जो है कि आर्ट दर दिया है कितना पर्सेंटेज 5% ठीक है इसके बाद कहता है कि छो वर्स के लिए तो यहां पर टी जो है समय आपको कितना वर्स है चो वर्स कहता है कि कास सधारण व्याज आपका आठारा सो रुपिया है तो सधारण व्याज साई ना एसाई वराबर कितना है आठारा सो रुपिया आप जो है डिरेक्ट फार उंगले पर रख करके सलूसन कर सकते हैं लेकिन हम फार्मूला लेकर चलेंगे तो कहता है कि निका आपका shops सब्सक्राइब कितनी है ड्हुत हो जाएगा ऑठारा है यह ऩुलोडव be करते हैं शो यानिकी वह जो ज़ू रूपिया है जिसका एदि हम लोग पांच सन्繼續 पांच परुस्यों करते हैं जार्ज के लिए तो कितना होगा 18100 रूपिया होगा यानि कितना रूपिया था आपका 6,000 रूपिया मैं चलिए देखते हैं और और कोस्टन देखते हैं को तो छली देखते हैं आपको अब निकालना है समय के एक तो वितासमाय दिया हुआ है 607 हो जाता है तो आपका क्या तो फाइंड ना होता है हम लोग दो टाइप के question देखेंगे एक बार तो सधारण व्याज दिया हुआ है एक बार ये सधारण व्याज हटा देते हैं तब किसका value हो जाता है उसको हम लोग देखेंगे पहला टाइप का यह हैं देखिए कहता है कि 8000 रुपेय का यानि कि आपका मुलधन कितना है 8000 है 10 % की दर यानि की कि R बराबर कितना परुषे ललगाया गया है 10 % की कहता है कि कितने समय में यानि कि T आपका time पूछ रहा है कि कितना समय उसको लगेगा कि उसका सधारन ब्याज जो है यानि कि यसाई जो है आपका सोरा सो रुपिया हो जाएगा यानि कितना समय तक हम लोग उसको दे दें कि उसका सधारन ब्याज जो है कि सोरा सो रुपिया हो जाएगा तो आपसे पूछा है सधारन ब्याजन, तो सधारन ब्याजन है, आपसे समय पूछा है कितना समय है, तक हम लोग उसको दे दें हुआ पैसा, कि आपका सधारन ब्याज सोर सो रुपया हो जाएगा, तो आपसे पूछा है क्या टाइम, तो टाइम बराबर टी बराबर क्या होता है यस Slr two ऑर बाटा में आपका क्या हो जाएगा भी गूर्ल कितना और बस हम लों मान्थ करते संत कर देंग है कितना है रफ्या हैिए सो किता है रिपाटा को कितना होता है ए पर अपका है लगा सोला यानि की दो वर्ट के लिए कि tweeted54 के लिए यदी हम लोग दो बड़ी हम देदेre 8 हजारूपिया दोस पर्संटिच की दर लगा करके यदि दो वर्ष के लिए देते हैं तो हम लोगा व्याज कुतना हो जाएका सोरा सो रुपिया होगा यानिक दो वर्ष तक यह दिनी उसको देते हैं तो ठीक है किलियर है चलिए देखते हैं इसी टाइप का अगला कुश्ण क्या कहता है उसको जारा देख लिजिए कि यदि हम लोगों सधारण भ्याज न दिया हो यदि कहता है कि 8000 रुपया का 10% की दर से कितने संवाई में हैं आपका सोरु हजार रुपिया हो याव बीस हई रुपिया हो जाए तब उस व्याधिता हैं जरुपोच समाई तो इसमें थोड़ा हमों का चेंजिन हो इस परस्ण में तो इसमें अलग दिया है ø жизни सधाराण भ्याज freely है कि हाटा दिया है तो अब यहना कितना समय आपका लगये जानेहीं हो रहा है तोंदों को मिला आरग कितना बना है 2400 रूपीया यानी कि करता है कितने समय में और आपका मुल्धन था लेकिन 20% की दर से कितने समय में आपका बढ़ गया है आपका आपका जोड़ करके आपसे बोला है कि वह कितना है चानवे सो रुपिया तो आपका यह मुल्धन है यह है मुल्धन यह । तो पहले हम देखते हैं कि mis breathing दिया है म् से तो दिनक बढ़ाबर होता है कि MY P प्लस SI यहनि कि मुल्धन होता है और 0 East सबसे पहले तो ब्रहां चाहिए कि आखिर में कितना है उसके बाद हमनों समय निकाल सकते हैं तो सबसे निकालना मिस्धन किपल नहीं निकालना है आप कमेर्षय कट्ना चानवे सो अम माइनस को इधर करेंगे दा मुल्धन घट आएंगे तब तो आपको निगा सथारन व्याज कितना रूपया कि अग्यान निकल का था कि मुलधन में जोडने पर आपका टोटल जाए इतना हुआ है अब धक घटाएंगा तो कितना जाए जीरो और यह कितना जाएग च्छो और यह कितना होगा तो आपका इस आए आपको बिल्कुल हो गया होगा तो चलिए अब हम देखते हैं दिया है बीश परसेंटेज का दर नो कहता है कि कितना समय लगेगा कि और आपका सधरन व्याज कितना हो जाएगा sih ऑनर सुरा-स Oh, कहता है कि कि निषेन समय में आपका जो पंशा है kok आपorter होali यहांने कि ब्याज आपका बढ़ेगा कितना सोरा सो रुपिया कितने समय में आपका बढ़ेगा तब तो टोटल इंकम आपके च्छहांदेशो हो रही है यह मुल्धन को भी जोडने पर पूचह है तो समय T कितना हुआ तो आठ दूनी के कितना हुआ तो यानि कि बाच गया का एक वरस में कितने वरस में यदि हम लोग एक बार्स के लिए यदि देते हैं तो टोटल आपका सधारन ब्याज इसके बाद जो है कि सधारन ब्याज और आपका मुल्धन जोडने के बाद हम लोगों को पाइसा टोटल इंकम कितना होगी हो जा रहा है ब्याज को जोडने के बाद यानि कि टोटल आपका इंकम हो रही है मुल्धन को भी जोड़ दिया रहा है ब्याज को भी जोड़ करके आपका कितना हुआ कहता है कि कितने प्रतिसत सधारान ब्याज की दर से आप पहले समझ में गए होंगे कि आप से आर पूछा है लेकिन आगे क्या कहता है दो वर्स का ब्याज मुल्धन का तीन बटा में पांच गुना होगा कहता है कि जो ब्याज है मुल्धन का तीन बटा में कितना है पांच अब सिस्व घ्याज तो समझे अब उसको जरा समझेगा कहता है क्या Sam खाथ कि जो ब्याज आप chili दना कश्या मुल जनका कितना थीन वटा में कितना पाँच वन आजर समझे यहाँ पर यदि हम लोग का मान A समंधे B बरावर आपका यदि साथ बटा में कितना दिया हूं तो हम लोग तुरंदे समझ जाते हैं कि जो उपर वाला मान A का है या नीचे वाला मान कितना है यानिकि साथ समंधे कितने का है 9 तो उसी टैप से यदि हम लोग यहां पर आते हैं तो आपका ब्याज कितना हुआ ब्याज हम लोग का मिल गए तब तो हम लोग का ब्याज कितना मिला दोस्तों ब्याज तीन हो गया और आपका मुलधन कितना मिला समझीएगा मुलधन आपका कितना हो गया आपका कितना हुआ पांच ठीक है न अब यहां से कहता है कि समय कितना है टी बराबर आपका कितना है दो वर्स समय टी बराबर कितना है दो वर्स है तो कहता है कि कितना परसेंटेज आपका जो है कि ब्याज की दर लागू किया जाए कितने परतिस परसेंटेज की ब्याज की दर लागू की जाए तो चलिए तो आप से पूछा है आर तो आर बराबर ह हो जाएगा SI कितना है SI 3 है अगुने कितना है 100 आप बाटा में आपका कितना है दोस्तों पी है पांच आगुने आपका समय कितना है दो वर्सों का तो अभाई को जाएगा कितना पांच पांच 20 से कितना हो जाएगा दो सो आया हो जाएगा दो दहां 20 आया हो जाएगा दो स्क्राइए 30 यानि कि 30 परसेंटेज ये दर बढ़ाई जाए कितना परसेंटेज तीन परसेंटेज ये कर दिया जाता है तो मुल्धन जो है ये ब्याज नहीं ब्याज जो है मुल्दधन कीतना हो जाएगा तीन बटा में पांच गुना हो जाएगा कितना परसेंटेज की दर बढ़ा दी जाए तो कि लिए हैं तो इस तरह से सलूसन करेंगे तो उम्मीद होगे कि आपको सभी प्रस्म जो है कि समझ में आ गया होगा यदि समझ में है तो वीडियो को लाइक कर दिए अपने दोस्तों में सेयर जरू कर दिएगा और हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस भी कर दिएगा ताकि समय से आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलती रहें तो चलिए दोस्तों अगले वीडियो म हम देखेंगे प्रस्ण नमर एक सब्सक्राइब कर जाएगा अभ्यास चालू कर जाएगा प्रस्ण नमर एक से तो इस तरह साथ जुड़ेगा चलिए आप से मिलते हैं प्रस्ण नमर एक से